हेलो फ्रेंड्स, welcome. तो देखिए, आज मैं लेकर आई हूँ सोया बड़ी के पकोड़े। हाँ तो सोया के पकोड़े बनाएँगे आज और बहुत ही टेस्टी बनेंगे ये। एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो यहाँ पे देखिए, मैंने सोया ले लिए। सोया को मैंने गैस पर उबलने के लिए रख दी। यहाँ पे बेसन ले लिया है। बेसन में हमने थोड़ा सा लाल मिर्ची पाउडर डाल दिया, थोड़ा सा हल्दी पाउडर डाल दिया है और नमक डाल दिया है। नमक डालने के बाद मैंने यहाँ पे थोड़ा सा मैंने काली मिर्ची का पाउडर डाल दिया है और थोड़ा सा मैंने गरम मसाला डाला है। गरम मसाला डालने के बाद में फिर इसमें मैंने अजवाइन डाली है। अजवाइन से बहुत अच्छा फ्लेवर आएगा इसमें। और उसके बाद ढेर सारा धनिया डाल दिया हरा, क्योंकि धनिया डालने से क्या है ना कि पकोड़े में अच्छा सा टेस्ट आ जाता है। उसके बाद पानी डाल रही हूँ। आप चाहो तो इसके अंदर थोड़ा सा तेल भी डाल सकते हो, मैंने नहीं डाला है, सिर्फ पानी डाला है। और जैसे कि अभी बारिश चल रही है तो बारिश के मौसम में पकोड़े तो बहुत ही अच्छे लगते हैं खाने में। वही रिमझिम पानी गिरता हो और बस पकोड़े मिल जाए चाय के साथ तो बहुत ही अच्छा लगता है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इस तरीके से हमने थोड़ा-थोड़ा पानी डालकर ये घोल तैयार कर लिया है। तो घोल हमारा तैयार हो गया है। कुछ इस तरीके से हमने घोल को रखा है। ना इसे ज़्यादा पतला करना है, ना इसे ज़्यादा मोटा रखना है, मीडियम रखना है। मीडियम रखने से है ना, जो हमारी सोया इसके अंदर डालेंगे ना हम, उसके ऊपर बेसन अच्छे से लग जाएगा। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने कैसा रखा है बेसन को, सिर्फ बस ऐसा ही रखना है। बेसन हमारा तैयार हो गया है। तो चलिए यहाँ पे मैं आपको सोया दिखा देती हूँ। तो सोया को हमने उबाल लिया है, एक दो उबाल ले लिया था इसमें। और उसके बाद अच्छे से मैंने हाथ से दबा दबा कर सारा ही पानी निकाल दिया है सोया का। उसके बाद मैंने बेसन के अंदर ये सोया डालकर चम्मच से इस तरीके से हम पकोड़े बना लेते हैं। फ्रेंड्स, एक बार आप ये पकोड़े ज़रूर ट्राई करना, मैं फिर से बोल रही हूँ, क्योंकि बहुत ही स्वादिष्ट लगते हैं, बहुत अच्छे लगते हैं खाने में। तो देखिए, मैंने एक बार के निकाल लिए हैं, दूसरी बार मैंने फिर से तेल के अंदर ये सोया पकोड़े डाल दिए हैं और दूसरी बार फिर से हम इन्हें निकाल लेंगे। ना कोई मेहनत है इसमें, ना कोई ज़्यादा ज़्यादा झंझट वाला काम है, जल्दी से बनकर तैयार हो जाते हैं। तो ये देखिए, आप टमाटर सॉस या हरे धनिया की चटनी के साथ इसे खा सकते हैं। यहाँ पे देखिए, ये जो बच गया था थोड़ा सा बेसन, उसके अंदर मैंने हरी मिर्ची इस तरीके से कट करके डाल दिए। तो यहाँ पे थोड़े से हमने हरी मिर्ची के पकोड़े भी बना लिए। तो आप इस तरीके से बेसन का घोल तैयार करके ये ऐसे हरी मिर्ची के पकोड़े भी बना सकते हैं। बारिश में तो पकोड़े अच्छे लगते हैं खाने में, तो ये इस तरीके से भी आप बना सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, आज का वीडियो मेरा कैसा लगा? अगर अच्छा लगा हो तो प्लीज़ चैनल को लाइक करना। मिलेंगे एक नई रेसिपी के साथ, जब तक के लिए बाय बाय।